इस मुवी के कहानी में एक लड़की को अपने फ्रेंड की मां से ही प्यार हो जाता है जो उसके साथ दिन जात इंटीमेट होने के बारे में सोचता है क्या इस लड़की को अपने फ्रेंड की मां से अपना प्यार मिर पाएगा आज हम जानेंगे मूवी इन दा हाउस 2012 के मूवी के एक्स्प्लेन में अभी तक जिसने मेरे सेनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज वरे सेनल को अभी सस्क्राइब करें और ऐसे ही रोमेंटिक और लब मूवी का मुक्त में आनंद उठाएँ तो चलिए बिना देरी की मूवी इन दा हाउस 2012 को एक्स्प्लेन करते हैं मूवी की स्टार्ट में एक टीचर को दिखाया जाता है जो बच्चों का एसाइमेंट टिक कर रहे होते हैं तो बीच्चर की वाईब शेन आती है जन एसाइमेंट के कुछ पेस्प्रों चे कर दिए और कहती तुमने बच्चों को नंबर क्यों कम दिये हो टीचर कहता है बच्चों कुछ लिखा यह नहीं है तो मैं किस बाद का नंबर दूँ जैसे यह assignment एक cloud नाम बच्चेगा है जो वह लिगा है कि मैं राफा के घर पर जाना चाता हूँ और उसे math पढ़ाना चाता हूँ next scene में teacher cloud से पूछते हैं assignment का दूसरा पेश कहा है cloud assignment का दूसरा पेश निकाल कर teacher को देता है वह teacher चाकर आगे की story पढ़ने लगता है जिसमें लिखा था इस बार जब लाफा cloud के घर पर गया था तब उसकी मा बहुत खुश होती है और लाफा को math में अच्छे नंबर आने से cloud को thank you कहती है राफा की मा जब जा रही होती है तो cloud उसकी मा को बहुत ध्यान से देखता है फिर दूसरे दिन जब राफा के घर पर cloud गया था तब उसके पाप घर पर रहे कर मैं से देख रहे होते हैं जबी उनका फोन आता है वे फोन से बात करने लगते हैं और वहां से चले जाते हैं फिर क्लाउड सोचता है अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं जल्द ही राफा की मां के बहुत करीब आज आओंगा दूसरे दिन जब क्लाउड राफा के घर पर गया था तो वे राफा को एक आते हैं तो क्लाउड राफा को देख लेति है। क्लाउड कहते हैं मैं इस ततजबीर को देख रहा था। तो Cloud को Rafa को दुबारा नई बढ़ाने देंगे इसके लिए Cloud अपने टीचर से मदद देता है और वह कहता है इस बार आपो मैध के पेपर को चुराना होगा Cloud के टीचर यही करते हैं मैध का पेपर चुरा कर Cloud को दे देते हैं दूसरे दिन जब मैध का टेस्ट होता है तो उसमें राफा बहुत अच्छा नमबर लाता है तो राफा की माध को ट्यूशन बढ़ाने के लिए कहती हैं दूसरे दिन राफा के मुद्वादर और राफा दोनों लोग उड़वाल खेलने चले जाते हैं कि क्लाउड राफा घर पर उसकी माध से मिलने जाता है और राफा के मैध के बारे में धूड़ने के लिए कहता है पर उसकी माध धूड़ नहीं पाती तब राफा की माध से कहता है जैसे आपकी ये रिंग बैर्ड है वैसे भी मेरी माध की थी पर अफसोस मेरी मा इस दुनिया में नहीं है राफा की मा एमोसिनल हो जाती हैं और क्लाॉट को कुल डुरिंग गिलाती है ऐसे ही कुछ दिन ब guessing बाद राफा की मा और उसके फादर के पीछ छगड़ा हो जाता है क्लाउड इसी का फायदा उठाकर राफा की मां के बहुत करीब जानी की कोशिश करता है जिससे राफा की मां को बार बिना डरें उसे एक लेटर देता है वह लेटर पढ़कर राफा की मां क्लाउड के साथ ट्वीट लिकिस करती है जो यह सब राफा देख रहा होता है, दूसरे दिन राफा के फादर बहुत उदास थे, ज्योंकि वह अपने जॉब से बहुत बसान थे, तभी राफा की मा आती है, वह कहती है, एक कुछ खबरी है, मैं फिर से मा बनने वाली हूँ, यह बात सुनकर हूँ, राफा के फादर ब वापस कर देती है, और कहती है, अभी तुम बहुत चोटे हो, और मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकी, क्लाउड को या बास सुनकर बहुत बूरा लगता है, वह टीचर के घर जाता है, पर तीचर घर पन नहीं होता, तो उसके वाइब के साथ इंटीमेट होता है, यह मूवी यहीं पर समापत हो जाती है, थैंक्क पर वाचिंग